सीआईडी भारतीय टेलीविज़न का एक बहुत प्रसिद्ध और लंबे समय तक चलने वाला क्राइम इन्वेस्टिगेशन शो है, जिसे पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे में सोनी टीवी पर प्रसारित किया गया था। इस शो की कहानी अपराध की जांच पर आधारित है, जिसमें एसीपी प्रद्युम्न और उनकी टीम अभिजीत, दया और फ्रेडरिक्स मुख्य भूमिका निभाते हैं। यह शो अपराध को सुलझाने के साथ साथ अपराधियों को पकड़ने की दिलचस्प कहानियों को दिखाता है। सीआईडी की रहस्यमयी कहानियाँ, उत्साहवर्धक एक्शन और टीम वर्क ने इसे भारतीय टेलीविज़न के सबसे लोकप्रिय शोज में से एक बना दिया है। नंबर वन शिवाजी साटम, जिन्होंने एसीपी प्रद्युम्न का किरदार निभाया, इस शो के सबसे महत्वपूर्ण और प्रभावशाली पात्रों में से एक हैं। शिवाजी साटम का जन्म 21 अप्रैल 1950 में मुंबई में हुआ था और उनकी उम्र चौहत्तर साल है। शिवाजी साटम ने बैंक में काम करने से अपने करियर की शुरुआत की थी, लेकिन एक्टिंग की ओर उनका रुझान ज्यादा था। वह मराठी सिनेमा और थिएटर में भी काम कर चुके हैं। एसीपी प्रद्युम्न के रूप में उनकी गहरी आवाज, गंभीरता और साहस ने इस किरदार को अमर कर दिया है। उनकी सैलरी प्रति एपिसोड लगभग एक लाख रुपए थी, जो उन्हें इंडस्ट्री के बड़े सितारों में से एक बनाती है। शिवाजी साटम के इस योगदान के बिना सीआईडी की कहानी अधूरी मानी जाती है। नंबर दो, आदित्य श्रीवास्तव, जो सीआईडी में वरिष्ठ इंस्पेक्टर अभिजीत का किरदार निभाते हैं, शो के सबसे प्रिय पात्रों में से एक हैं। उनका जन्म 21 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को उत्तर प्रदेश में हुआ था और वह छप्पन साल के हैं। आदित्य ने अपने करियर की शुरुआत थिएटर से की थी और कई फिल्में और टेलीविजन शोज में काम किया है, लेकिन सीआईडी में उनका अभिजीत का रोल उन्हें खास पहचान दिलाने में सफल रहा। अभिजीत एक तेज तर्रार और चतुर इन्वेस्टिगेटर हैं, जो अपने जुनून और बुद्धिमानी से हर केस को सुलझाते हैं। आदित्य की सैलरी प्रति एपिसोड अस्सी हजार से एक लाख रुपए के बीच थी। उनकी भावनात्मक गहराई और टीम के प्रति समर्पण ने उन्हें दर्शकों के दिलों में खास जगह दिलाई है। नंबर तीन, दयानंद शेट्टी, जिन्हें इंस्पेक्टर दया के नाम से जाना जाता है, सीआईडी के सबसे लोकप्रिय और मजबूत पात्रों में से एक है। उनका जन्म 11 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को कर्नाटक में हुआ था और वह चौवन साल के हैं। दया के दमदार डायलॉग और जबरदस्त एक्शन सीक्वेंसेस जैसे दरवाजे तोड़ना शो के सबसे खास हिस्सों में गिने जाते हैं। दयानंद शेट्टी ने मॉडलिंग से अपने करियर की शुरुआत की थी और सीआईडी ने उन्हें घर घर में प्रसिद्ध कर दिया। उनकी सैलरी भी प्रति एपिसोड एक लाख रुपए तक होती थी। इंस्पेक्टर दया का दमदार व्यक्तित्व और अपने काम के प्रति उनकी निष्ठा ने उन्हें एक अनोखी पहचान दिलाई है। नंबर चार, दिनेश फडनीस, जो फ्रेडरिक्स का किरदार निभाते हैं, शो में हास्य और इमोशनल एलिमेंट्स का बेहतरीन मिश्रण लेकर आते हैं। उनका जन्म 27 जून उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था और वह अट्ठावन साल के हैं। फ्रेडरिक्स की मासूमियत और उनके किरदार की भोली भाली बातें शो में कई बार हल्कापन और हंसी का माहौल लाती हैं। हालांकि उनका रोल मुख्य रूप से हास्यपूर्ण था, लेकिन वह भी केस को सुलझाने में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। दिनेश फडनीस की सैलरी प्रति एपिसोड लगभग 40 से पचास हजार रुपये थी। उनके द्वारा निभाया गया फ्रेडरिक्स का किरदार शो में ताजगी और मनोरंजन का एक अनोखा तत्व जोड़ता है। नंबर पाँच, अंशु श्रीवास्तव, जो इंस्पेक्टर श्रेया का किरदार निभाती हैं, शो के कुछ आखिरी सालों में टीम का हिस्सा बनी। उनका जन्म उन्नीस सौ में हुआ और वह तैंतीस साल की हैं। अंशु श्रीवास्तव ने कई अन्य टीवी शो और विज्ञापनों में काम किया है, लेकिन सीआईडी में उनका किरदार उन्हें एक मजबूत और तेज तर्रार महिला अधिकारी के रूप में दर्शकों के सामने लाता है। इंस्पेक्टर श्रेया का व्यक्तित्व निडर और आत्मविश्वासी है, जो टीम के साथ कदम से कदम मिलाकर केस सुलझाती हैं। उनकी सैलरी प्रति एपिसोड 50 से सत्तर हजार रुपए के बीच थी। इंस्पेक्टर सचिन इंस्पेक्टर सचिन का किरदार निभाने वाले एच आर कुशल ने शो में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका जन्म 26 सितंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था और उनकी उम्र उनतालीस साल है। सचिन एक तेज और साहसी इन्वेस्टिगेटर हैं, जिनका टीम के साथ तालमेल बहुत अच्छा था। सचिन का किरदार मुख्यतः थ्रिलिंग एक्शन दृश्यों के लिए जाना जाता है और कई बार उन्होंने अपनी चतुराई और हिम्मत से केस सुलझाए। एच आर कुशाल की सैलरी प्रति एपिसोड लगभग 40 से साठ हजार रुपए थी। सचिन के रूप में उन्होंने दर्शकों के बीच एक नई पहचान बनाई और शो में अपने साहसिक कारनामों से सबका दिल जीत लिया। नंबर सात, नरेंद्र गुप्ता डॉक्टर सालुंके। डॉक्टर सालुंके का किरदार निभाने वाले नरेंद्र गुप्ता शो के सबसे अनुभवी और बुद्धिमान पात्रों में से एक हैं। उनका जन्म 26 अगस्त 1948 को हुआ था और उनकी उम्र छिहत्तर साल है। सालुंके फॉरेंसिक एक्सपर्ट हैं, जो हर केस की तकनीकी जानकारी जुटाने में माहिर होते हैं। उनकी जांच की बारीकियों और डिटेल्स ने कई जटिल केस सुलझाने में मदद की। शो में उनकी भूमिका न केवल एक विशेषज्ञ की थी, बल्कि टीम के साथ उनकी बातचीत और ह्यूमर भी दर्शकों को आकर्षित करती थी। नरेंद्र गुप्ता की सैलरी प्रति एपिसोड लगभग पचास हजार रुपये थी। उनका किरदार शो में विज्ञान और तकनीकी ज्ञान का प्रतीक बन गया। नंबर आठ, श्रद्धा मुसले डो डॉट तारिका। डॉक्टर तारिका का किरदार निभाने वाली श्रद्धा मुसले डोबा सालुंके की टीम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थी। उनका जन्म सात जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ और वह चालीस साल की हैं। तारिका एक फॉरेंसिक विशेषज्ञ हैं और उनकी भूमिका केस की वैज्ञानिक जांच करने में होती है। शो में उनकी और abhijeet की केमिस्ट्री भी दर्शकों के बीच काफी चर्चा का विषय रही। श्रद्धा मुसले की सैलरी प्रति एपिसोड लगभग तीस से पचास हजार रुपए थी। उनके किरदार की शालीनता और गंभीरता ने उन्हें सीआईडी की महत्वपूर्ण पात्रों में से एक बना दिया। नंबर नौ, vivek Mishra. Inspector vivek. Inspector vivek का किरदार निभाने वाले विवेक मिश्रा का जन्म 20 जून उन्नीस सौ छियासी को हुआ और वह अड़तीस साल के हैं। विवेक एक युवा और ऊर्जावान अधिकारी थे, जो अपने ताजगी भरे विचारों और जोश के साथ केस को सुलझाने में टीम का साथ देते थे। विवेक के किरदार ने दर्शकों के बीच एक नया रोमांच पैदा किया। उनकी सैलरी प्रति एपिसोड लगभग तीस से चालीस हजार रुपए थी। उनके किरदार ने शो में एक नया उत्साह और ऊर्जा जोड़ी, जिससे दर्शक उनके साथ जुड़ते चले गए। नंबर दस, Ashish Chaudhary. Inspector Nikhil. Inspector Nikhil का किरदार निभाने वाले आशीष चौधरी का जन्म 21 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को हुआ और वह 36 साल के हैं। निखिल एक उत्साही और होशियार अधिकारी थे, जो अपनी जांच और डिटेल्स में माहिर थे। निखिल का किरदार दर्शकों के बीच अपनी ईमानदारी और साहस के कारण लोकप्रिय हुआ। आशीष की सैलरी प्रति एपिसोड लगभग 40 से पचास हजार रुपए थी। निखिल के रूप में आशीष ने टीम को नई ऊर्जा प्रदान की और कई महत्वपूर्ण केसों को सुलझाने में अहम भूमिका निभाई।